सब्सक्राइब करिए JobIndex को ताकि आपको गवर्नमेंट जॉब्स के रिगार्डिंग रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Indian Army में आपको Children Education Allowance का कितना पैसा मिलता है। तो CEA कैलकुलेट करेंगे Children Education Allowance आपको army में कितना मिलेगा, यानी आपको अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए भी army सरकार के थ्रू पैसा मिल रहा है। तो और क्या चाहिए भाई आपको? आपको सरकार तो इसके अलावा कितनी फैसिलिटी देती है, पेंशन दे रही है, कम्यूटेशन दे रही है पेंशन का, आपको ग्रेचुटी का पैसा दे रही है, लीव इनकैशमेंट भी दे रही है सरकार। अगर आपने इन सब पे वीडियो नहीं देखी है तो आप इस चैनल पे देख लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो चाहिए वो मिल जाएंगी। प्लस अब ये लेकर आया हूँ कि Children Education Allowance का भी पैसा आपको दे रही है सरकार। कितना पैसा दे रही है? सत्ताईस हज़ार रुपये सालाना दे रही है, यानी एक महीने का बाईस सौ पचास रुपये दे रही है Children Education Allowance। और ये दो बच्चे अगर आपके हैं मैक्सिमम तो ही मिलेगा, दो से ज़्यादा हैं तो नहीं मिलेगा। दो बच्चों मैक्सिमम के लिए मिलेगा आपको बाईस सौ पचास रुपये। ये हो गया पॉइंट नंबर वो। साल में टोटल सत्ताईस हज़ार रुपये आप CEA का ले सकते हो। आपको क्या करना होगा, जिस स्कूल में आपका बच्चा पढ़ रहा है वहाँ से एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा उस साल का कि ये सर्टिफाइड है कि ये इस स्कूल में पढ़ रहा है। आपके बच्चे को बोलो कि एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट बना के ले आए स्कूल से, जिसमें उसके प्रिंसिपल के साइन है, स्टैंप लगा है, तो आप उस बोनाफाइड सर्टिफिकेट के बेसिस पे क्लेम कर सकते हो कि आपको Children Education Allowance का पैसा मिलेगा। तो ये आपको स्कूल से सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अगर आप ये नहीं कर पा रहे हो तो आपके पास दूसरा ऑप्शन भी है कि आपके बच्चे का रिपोर्ट कार्ड आता है साल में जब पास होता है, तो रिपोर्ट कार्ड या जो फीस आप भेज रहे हो उसकी अटेस्टेड कॉपीज़, उसकी कॉपी साइन करा के अपने ऑर्गेनाइजेशन में किसी गजेटेड ऑफिसर से साइन करा के आप वह भी लगा सकते हो और ये पैसा क्लेम कर सकते हो। क्लेम करना पड़ेगा आपको ये सत्ताईस हज़ार रुपये जो आपको आराम से मिल जाएंगे। तो पॉइंट नंबर टू क्लियर हो गया कि आपको इसको लेने का तरीका क्या है, कि आपको डॉक्यूमेंट कुछ तैयार करने हैं और वो तैयार करके आपको अपने पेमेंट सेक्शन में वहाँ से इसको क्लेम कर लेना है। पॉइंट नंबर थ्री है कि अगर इन केस आपका बच्चा जो है वो दिव्यांग हो जाता है, एक स्पेशल चाइल्ड हो जाता है अगर आपका बच्चा, तो आपको डबल पैसा मिलेगा सरकार की तरफ से सालाना उसको पढ़ाने का, उनकी मेंटेनेंस का।
अगर आप point number four hostel subsidy लेना चाह रहे हैं, आपका बच्चा हॉस्टल में पढ़ रहा है, आप घर के पास नहीं रखना चाह रहे, बोर्डिंग स्कूल, सैनिक स्कूल कहीं डालना चाह रहे हैं अपने बच्चे को, तो आपको सालाना हॉस्टल सब्सिडी के नाम पे एट्टी वन थाउजेंड रुपीज़ मिलेगा। और ये कब मिलेगा? जब आपका जो हॉस्टल है जहाँ बच्चे को आपने रखा हुआ है बोर्डिंग, वो पचास किलोमीटर दूर है। आप बताओगे तो सही ना कहाँ रहे, कहाँ है, उससे बोनाफाइड सर्टिफिकेट वहाँ से भी बनाओगे। तो अगर आपका बच्चा स्कूल के साथ साथ हॉस्टल में भी रह रहा है तो आपको एट्टी वन थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे साल के उसको पढ़ाने के लिए, उनकी मेंटेनेंस के लिए। पांचवा पॉइंट, ये फैसिलिटीज़ आप अपने बच्चों की पचास कितने साल तक ले सकते हो? बीस साल तक का आपका बच्चा हो जाएगा तब तक, या वो जब बारहवीं पास कर ले तब तक ले सकते हो। जो पहले आ जाएगा तब ले सकते हो। अगर आपका बच्चा पहले बारहवीं कर लेगा, मान लो सत्रह साल में उसने बारहवीं कर दी, तब तक ही आप ले सकते हो। अगर फेल हो गया दो तीन बार तो बीस साल तक मैक्सिमम ले सकते हो। दिव्यांग के केस में बाईस साल तक आप ले सकते हो कि अगर वो फेल हो रहा है, बीच में एक दो क्लास में फेल हो गया, तो आप बाईस साल तक ले सकते हैं। इसमें आपके बच्चे के फेल होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पॉइंट नंबर सेवन यहीं क्लियर हो गया। आपके बच्चे की परफॉर्मेंस कैसी है उससे इसमें डिपेंड नहीं पड़ता। छठा पॉइंट क्या है, अगर आप और आपकी वाइफ या दोनों आप वर्किंग हैं तो दोनों ये चीज़ क्लेम नहीं करेंगे। आप में से कोई एक ही ये चीज़ को क्लेम कर सकता है और इसका पैसा आपको मिलेगा। ये सारी चीज़ उधर आपके पेमेंट सेक्शन में देख ली जाती है। पॉइंट नंबर आठ और लास्टवा पॉइंट है कि अगर आप नर्सरी से बारहवीं तक बच्चे को पढ़ा रहे हैं तब आप इसको क्लेम कर सकते हैं। डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम के थ्रू पढ़ा सकते हैं, जैसे मैंने बोला बोर्डिंग स्कूल वगैरह, तब आप क्लेम कर सकते हैं। दसवीं के बाद आपका बच्चा डायरेक्ट डिप्लोमा कर रहा है तो दो साल तक आप कर सकते हैं इसको क्लेम डिप्लोमा के बाद भी, ताकि ग्यारहवीं बारहवीं वाले ड्यूरेशन में उसको उसका पैसा मिले। तो आई होप ये वीडियो आपको क्लैरिटी देगी कि आप आर्मी में क्या ये अच्छी वाली facility C E A children education allowance का पैसा सत्ताईस हज़ार रुपये, यानी बच्चों को पढ़ाना भी बिल्कुल फ्री हो गया है। हमने कम्यूटेशन वो सब तो देख ही लिया होगा इस चैनल पे, अगर नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आपके पास आए, आपको पता चले कि आपके रिलेवेंट है कि नहीं है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें।